Hello student, class 4th, good morning all of you. Today we will study chapter number 18, subject is Hindi reader. Hindi reader का चैप्टर 18 पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है भेड़िया और बकरी का बच्चा। इस कहानी में हमें यह बताया गया है कि यदि हम अपने माता-पिता की बात नहीं मानेंगे तो हमें कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, और यदि हम माता-पिता की बात मानेंगे तो हमें जीवन में कठिनाइयों का सामना करना नहीं पड़ेगा। तो लेट्स वी स्टार्ट। एक जंगल के पास एक बकरी रहती थी, उसका नाम कल्लो था। उसके तीन बच्चे थे। कल्लो जहाँ भी जाती बच्चे भी उसके साथ जाते। एक दिन कल्लो ने अपने बच्चों से कहा, बच्चों आज मैं जंगल में जा रही हूँ, वहीं से मैं घास खाऊं लाऊंगी, तुम सब घर पर ही रहना, बाहर मत जाना। बकरी का सबसे छोटा बच्चा बहुत शरारती था। वह चुपके से घर से बाहर निकला और छिपकर अपनी माँ के पीछे पीछे चल दिया। पास के नाले के किनारे हरी भरी <clears throat> झाड़ियाँ थी। वहाँ वह वहाँ हरी हरी कोमल पत्तियाँ खाने लग गया। बकरी आगे निकल गई। नाले के किनारे एक भेड़िया पानी पी रहा था। उसने बकरी के बच्चे को देखा। उसने सोचा आज मैं इसे जरूर खाऊंगा। तो यहाँ पर यह बताया गया कि एक बकरी थी, उसके तीन बच्चे थे। बकरी जहाँ भी जाती बच्चे भी उसके साथ साथ जाते थे। तो एक दिन बकरी ने कहा कि तुम सब, तुम तीनों बच्चों, तुम तीनों घर पे ही रहना और मैं जंगल से तुम्हारे लिए हरी हरी घास ले आऊँगी। लेकिन जो बकरी का सबसे छोटा बच्चा था वो शरारती था, वो चुपके से धीरे धीरे माँ के पीछे चल दिया। माँ के पीछे जब चला तो आगे वो जब उसे घास मिली तो माँ चलती जा रही थी, वो घास खाने में लग गया। जब माँ आगे निकल गई वो पीछे लड़का पीछे रह गया। नाले के किनारे उसे एक भेड़िया पानी पीते हुए मिला। उसने बकरी के बच्चे को देखा। उसने सोचा आज मैं इसे जरूर खाऊंगा। वह धीरे धीरे पास आके बोला, कहो बेटे क्या कर रहे हो? आवाज़ सुनकर बकरी के बच्चे ने ऊपर देखा। भेड़िए को देख के वह बहुत डर गया। भय के कारण वह कुछ भी बोल ना सका। भेड़िए ने कहा, हरी हरी घास खा रहे हो, खाओ खूब खाओ, मैं भी आज बहुत भूखा हूँ, मैं तो आज तुम्हें खाऊंगा। डरते डरते उसने उत्तर दिया, मामा अभी तो मैं बहुत छोटा हूँ। भेड़िए ने कहा, मुझे छोटे बच्चे अच्छे लगते हैं, उनका मांस कोमल होता है। बकरी का बच्चा अपनी जान बचाने का उपाय सोचने लगा। उसने कुछ दूरी पर शिकारी कुत्ते देखे। उसे उपाय सूझ गया। उसने कहा, मामा पहले मुझे गाना सुना दो, फिर मुझे खा लेना। अब जब भेड़िया उस बच्चे को मिला तो उस भेड़िए ने कहा कि कि मैं अब तुम्हें खाऊंगा। बच्चा कहता है कि मामा मैं बहुत छोटा हूँ, तो वो कहता है कि मुझे छोटे बच्चों का मांस अच्छा लगता है और मैं तुम्हें खा के अपनी भूख मिटाऊंगा। लेकिन वो बच्चा था, वो घबराया हुआ था, लेकिन वो समझदार था। उसने देखा थोड़ी दूर पे शिकारी कुत्ते जो जंगली कुत्ते होते हैं वो है। तो उसने भेड़िए से कहा कि ठीक है, खाने से पहले मुझे एक गाना सुना दो, फिर मुझे खा लेना। भेड़िए ने कहा, पर गाना मुझे नहीं आता, गाऊँ कैसे? बकरी ने बच्चे, बकरी के बच्चे ने फिर कहा, पर मे, परंतु मेरी माँ आपके गाने की बहुत प्रशंसा करती है। वह तो कहती है कि भेड़िया मामा बहुत अच्छा गाना गाते हैं। यह सुनकर भेड़िया बहुत खुश हुआ। उसने आँखें बंद की और ऊँची आवाज़ में गाने लगा। उसकी आवाज़ को शिकारी कुत्तों ने सुन लिया। वे सब नाले की ओर दौड़े। कुत्तों की आवाज़ सुनकर भेड़िए ने आँखें खोली तो उसने अपने पास शिकारी कुत्तों को खड़ा पाया। वह कुत्ते देखकर घबरा गया। कुत्तों ने भेड़िए को पकड़ लिया। बकरी का बच्चा तेज़ी से घर भाग गया। तो शिकारी कुत्ते जो होते हैं वो भेड़िए की आवाज़ सुन के उसको मारने आ जाते हैं। जब भेड़िया अपनी आँखें खोलता है तो देखता है कि शिकारी कुत्ते उसके सामने हैं, तो वो घबरा जाता है और बकरी का बच्चा जो होता है वो अपनी जान बचा के तेज़ी से भाग जाता है। तो उसने अपनी माता की, अपनी माँ की बात नहीं मानी थी, इसलिए वो परेशानी में फंस गया था। लेकिन समझदारी से वो उस परेशानी से निकल गया। इसलिए हमें अपने माता पिता की बात माननी चाहिए और कभी भी विपत्ति में जब भी आपके पास कोई कठिनाई हो तो घबराना नहीं चाहिए। तो इस चैप्टर के आपको शब्दार्थ, बहुविकल्पीय प्रश्न, रिक्त स्थान, राइट रॉन्ग और प्रश्न उत्तर आपको पीडीएफ में सेंड कर दिए जाएँगे, ये आप अपनी नोटबुक में करेंगे। Thank you, have a nice day.